ये कैसी जगह है जहां vishkanya करती है गांजे का सेवन, वो फंसाती है मासूम लड़कों को और हड़प लेती है उनकी जायदाद, और वो बेचारे लड़के जो सिर्फ एक चीज़ पीते हैं।
तन की शक्ति, मन की शक्ति, मन की शक्ति, तन की शक्ति, बॉर्नवीटा, बॉर्नवीटा।
पहले के ज़माने में अगर किसी का स्टिल बॉर्न चाइल्ड पैदा होता था या किसी जगह की फसल ख़राब हो जाती थी या किसी की गाय भैंसें बीमार हो जाती थी तो कम्युनिटी के लोग ब्लेम करते थे विच क्राफ्ट को। कुछ लोगों को विचेस ब्रांड कर दिया जाता था और पूरी कम्युनिटी अपने इनकॉम्पिटेंट होने की खुंदक उन पर निकालती थी और मोस्टली उन्हें मार दिया जाता था। और उस सब में भी भुगतना किसे पड़ता था? पावरफुल आदमियों को, क्योंकि नेक्स्ट डे गाली देने के लिए उनके पास कोई नहीं होता था, उन्हें नया ढूंढना पड़ता था, पुराने को तो मार दिया। एंड बाय डिफॉल्ट जिन्हें विच बोला जाता था उनमें दो चीज़ें कॉमन होती थी, एक वो कास्ट हायरार्की में बैकवर्ड या लोअर कास्ट कहे जाते थे और दूसरा वो औरतें होती थी। No surprises there. Anyway, वो होता था पुराने भारत में जहाँ पे घर से निकाल के मारा जाता था। नए भारत का सीन अलग है, क्योंकि पुराने वाले में क्या होता था कि एंटरटेनमेंट का स्कोप बस एक पंचायत या एक गांव तक ही लिमिटेड था, बाकी तो कोई देख नहीं पाता था। फिर हमारे देश ने तरक्की करी, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुए, न्यूज़ चैनल्स आए, सोशल मीडिया आया, तो ये नया भारत है। ये घर में घुस के, बिल्डिंग में घुस के, कार में, कार के पीछे, लिफ्ट में घुस के, कहीं भी मारता है, कोई फिक्स नहीं है। और अब इन कामों के लिए लेजिटिमेट हिटमैन रखे हुए हैं। वो लोग अपने आप को जर्नलिस्ट बुलाते हैं और उन्हें लोग क्या बुलाते हैं ये आप सब जानते हैं।
नो my dear friend, मैं तुम्हें भड़वा कहता हूं, दलाल कहता हूं, और बताओ तुम दलाल हो।
और इससे ज्यादा भी कुछ बोलिए।
लेकिन इंटरनेट पे भी पब्लिक कम नहीं है। जब इंटरनेट आया इंडिया में तो उसने ज़िंदगी इतनी आसान कर दी हम सबकी कि अगर दिल्ली में बैठे एक इंसान को बैंगलोर में बैठी एक लड़की को गाली देनी है, रेप थ्रेट्स देने हैं, तो टिकट करा के उसके घर के बाहर जाके तो बहुत खर्चा हो जाता, वो मिले ना मिले, फ़ोन नंबर भी निकालना ईजी नहीं है। लेकिन इंटरनेट ने ये सुविधा हमें दी है कि अब हम कहीं भी बैठे बैठे एक लड़की को चुड़ैल, कुल्टा, डायन, वैम्प, vishkanya, गोल्ड डिगर बुला सकते हैं और हमारा कुछ नहीं होगा। Simple joys of life. इसके लिए हमें इंटरनेट का आभारी होना चाहिए। So coming back to the topic, जो Modern Day Witch Hunt है वो हर एक के एंजॉयमेंट के लिए घर घर तक पहुंचाया जाता है, क्योंकि एंटरटेनमेंट किसी एक का नहीं है, एंटरटेनमेंट सबका होना चाहिए, भड़ास सबकी निकलनी चाहिए। जैसा कि हमने देखा पाँच महीने से एक iconic one of its kind case में, yes the actor suicide case, sorry sorry sorry, suicide कहाँ होता है इस देश में, ये सब वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, दिमाग की उपज है, सुसाइड वुसाइड कुछ नहीं होता है, I mean murder, murder case.
क्या ड्रग्स गैंग का मारा था सुशांत बेचारा था?
आखिरकार रिया गिरफ्तार, साजिश fail, Rhea back to jail.
अब इसमें patriarchy कहाँ आती है? वेल, केस की शुरुआत में बहुत सारे नाम सामने आए, लेकिन फिर लोगों ने कहा कि काफ़ी कंफ्यूजिंग हो रहा है, तो सबने मिलकर एक फ्लॉलेस प्रोसीजर के थ्रू बहुत ही माइन्यूटली चीज़ों को स्टडी करके एंड में सर्कल डाउन किया Rhea Chakraborty के नाम पे, और उस प्रोसीजर का नाम था अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो। और रीजनिंग के लिए पब्लिक के पास बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे कि एक तो वो उस एक्टर की गर्लफ्रेंड थी। अब girlfriend boyfriend again western concepts हैं, तो इसका मतलब वो हमारी संस्कृति के खिलाफ तो एनीवे थी ही, आधा तो वहीं प्रूव हो गया कि she is guilty. दूसरा, they were in a live in relationship. Live in relationship word का अगर आप समाज में जोर से उच्चारण करेंगे तो ब्रह्मांड में बिजलियां गरजेंगी, ऐसा वेदों में लिखा है। आप किसी भी इंसान को बोलिए कि ये पर्टिकुलर लड़की लिव इन रिलेशनशिप में है और उसे लगेगा कि मर्डर वर्डर तो फिर इसके लिए बहुत छोटी बात है, जब ये इतना बड़ा कांड कर सकती है तो मर्डर क्या है फिर उसके लिए।
ये क्या काला जादू कैसा करते थे?
ये लोग बहुत काला जादू करते हैं, आज क्यों छुप के बैठे हुए हैं?
और इसी टाइप की मेंटालिटी से फिर निकल के आया that she was a gold digger, vamp थी, फैमिली डिस्प्यूट्स कराती थी, पैसे हड़प रखे थे उसने उसके, जिसमें से कोई भी charge by the way prove नहीं हुआ है। लेकिन भिलवाड़ा में त्रिपाल के नीचे बैठे एक ssrwarrior ने ये सब प्राइवेटली इन्वेस्टिगेट करके इस पर एक वीडियो बना दी बिना मुंबई आए, क्योंकि मुंबई आके रहने में तो पैसे लगेंगे, जोर जोर से भौंक के किसी को डिमीन करने में क्या लगेगा, इंटरनेट वो एक जीबी फ्री है रोज़ का। और वैसे तो तीसरे रीज़न की पब्लिक को कोई खास ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी लोगों ने उस एंगल को शिद्दत से एक्सप्लोर किया अपने माइंड में कि ये लड़की उस एक्टर को ड्रग्स कराती थी, कराती थी। भाई यहाँ माँ बाप अपने बच्चों को पालक की सब्जी नहीं खिला सकते उनकी मर्जी के खिलाफ, वो लड़की उस चौंतीस साल के इंसान को बिना उसकी नॉलेज के ड्रग्स करा रही थी।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
उसके बाद जैसे ही Rhea Chakraborty को एनसीबी का नोटिस आया और उन्हें अरेस्ट किया गया, पूरे देश में हर्ष और उल्लास की एक लहर दौड़ गई कि हाँ भाई अब इस देश का कुछ हो सकता है, अब हमारे बच्चे corruption free, crime free India में बड़े होंगे। This was much required. 59 ग्राम गांजा कोई छोटी बात है, हैं? सो पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है कि this was just a freaking witch hunt that went on for 5 months and now people have new names, new actresses to follow in cars and harass them. So they are done with Rhea Chakraborty for now. Basically हमारे समाज की फ्रस्ट्रेशन थी जो और कहीं निकल के नहीं आ पा रही थी, तो यहाँ बाहर आ गई। और अगर आपको इससे अलग कुछ लगता है तो आप बहुत बड़े जीनियस हो, प्लीज़ बाहर में जाओ। So press the like button if you like this video, subscribe to the channel and comment down if you have any thoughts on this topic, or just write down cat, cat food, cat life, anything. And I'll see you in the next video. तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय नया भारत, बाय बाय।